Hello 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 and welcome to the flag is up. अगर आप Chelsea के फैन हैं तो आपको मालूम है कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। मौसम बहुत बेहतरीन है आज। आप अगर मेरे पीछे देखें तो you could see the sky, the colour of the sky, क्या बेहतरीन, एकदम बढ़िया। और वैसा ही हमारा मूड है एज ए Chelsea फ़ैन। क्या मैच हुआ है यार कल, Wolves, like no one was expecting कि ये मैच Wolves के अगेंस्ट Chelsea का मैच इतना ज़्यादा इंटेंस होगा, इतना ज़्यादा बेहतरीन होगा। और एक जो राइवलरी टाइप दिखी है हमें, वो किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं की थी। Thanks to Noni Madueke's tweet, Instagram post I guess, जो उन्होंने किया था Wolves के मैच से पहले कि everything about this place is shit. He deleted it afterwards, but the fans जो थे उन्होंने उसको देखा and they were reacting very much like उनको बहुत अच्छा शायद नहीं लगा, और लाइक किसी को भी नहीं लगेगा अगर आप किसी की सिटी के बारे में आप इस तरह से बात करेंगे। लेकिन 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 मैच के शुरुआत में पहले डेढ़ मिनट में ही निकोलस जैक्सन का एक शानदार हेडर आता है कॉर्नर सेट पीस से, जो कि Chelsea कभी नहीं करती है, जनरली नहीं करती है, लेकिन कल सेट पीस आया और क्या शानदार हेडर निकोलस जैक्सन की तरफ से आपको देखने को मिलता है। अनमार्क्ड रहते हैं पीछे, कोई उनको मार्क नहीं कर रहा था, and he just heads the ball into the goal. And पहले ही डेढ़ मिनट में Chelsea को मिल जाती है lead. And after that until the tenth minute Chelsea was playing like a champion team. ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये वही Chelsea है जो अभी पिछले हफ्ते ही सिटी से मार खा के आई और सेल्टिक से प्री सीजन में फोर वन हारी थी। लग ही नहीं रहा था कहीं से। और सर्वेट के खिलाफ भी कोई बहुत अच्छा फर्स्ट हाफ नहीं रहा था। लेकिन वो दस मिनट जैसे ही ख़त्म हुए, उसके बाद जो Wolves ने करना स्टार्ट किया हमारे साथ, वो भी किसी आ, कोई आप उसको भी ख़राब प्ले नहीं कह सकते। बहुत शानदार प्ले जो Wolves की तरफ से हमें देखने को मिला और उसका रिजल्ट हमें मिला जब उनकी तरफ से इक्वलाइज़र आया। आफ्टर that Cole Palmer का वो शानदार प्रेजेंस ऑफ माइंड, जिसमें निकोलस जैक्सन की आ, बहुत ही I would say बहुत ही बेहतरीन, जो कहते हैं ना प्रेजेंस ऑफ माइंड उनकी भी दिखी। उन्होंने जो पास दिया निकोलस Cole Palmer को, और Cole Palmer में पामर ने जिस तरह से उसे कैपिटलाइज किया, पूरी गेम अवेयरनेस दिखाते हुए, उनको पता था कि कीपर थोड़े से आगे हैं, and the way he put it into the goal was phenomenal and Chelsea was two one up. And ऐसा लग रहा था कि हाफ टाइम में अब हम जाने वाले हैं विद अ लीड। लेकिन Wolves भाई साहब, Wolves भी सोच करके आए थे कि भाई इतना सिंपल नहीं है, इतना सिंपल नहीं होने देंगे। And before the end, before the half time I would say, क्या बेहतरीन भाई सेकंड गोल जो आता है Wolves की तरफ से just before the half time, और पूरा का पूरा जो रुख है वो बदल जाता है एंड ऐसा लगने लगता है। और जो इस दौरान जो प्ले भी हो रहा था Chelsea की तरफ से वो भी बहुत ही बिलो एवरेज दिख रहा था। तो ऐसा लगने लगा था कि अब सेकंड हाफ में कहीं ना कहीं Chelsea, क्योंकि Wolves के होम पे खेल रही है, कहीं ना कहीं हम हगेंगे बहुत गंदे तरीके से and we will lose this match. Draw की उम्मीद भी नहीं थी, लेकिन उसके बाद पता नहीं क्या होता है हाफ टाइम में, वो पंद्रह मिनट में I don't know Enzo Maresca क्या कहते हैं टीम को और किस तरह से उनको आ, समझाया जाता है कि आपको क्या चेंजेस करनी है। मुड्रिक को मुड्रिक को बेंच पे डाल दिया जाता है और उनकी जगह भेज दिया जाता है पेड्रो नेटो को। जिस तरह से टीम परफॉर्म करना शुरू करती है उसके बाद पहला ही गोल Noni Madueke का बहुत ही ज़बरदस्त गोल, Cole Palmer का बहुत ज़बरदस्त असिस्ट, और पेड्रो नेटो ने बहुत अच्छे से वो बॉल को जो ले करके आए, Cole Palmer को बॉल दिया और Cole Palmer ने फिर वो Madueke को ball the and Madueke was so good on the ball, though he was unmarked for all three of his goals, but the way he showed confidence in himself, जब भी बॉल उनके पैरों पे थी, he took that chance and he scored. ये चीज़ हमें पिछले दो साल से Chelsea में नहीं दिख रही थी। जब भी हम एंड पे जाते थे, जब भी हम गोल के आसपास होते थे, कोई भी प्लेयर शूट करने के लिए कॉन्फिडेंट नहीं होता था। जो हमें चेंज दिखा कल के मैच में, सब लोग जो है शूट कर रहे थे एंड इवन आफ्टर that तीन गोल Noni Madueke ने मारे, फाइव टू हम अप गए एंड उसके बाद, और वो तीनों गोल अगर आप देखेंगे ना आइडेंटिकल थे, तीनों बार वो he was not marked Noni Madueke, at the same time same position पे बॉल थी और क्लिनिकल फिनिश, क्लिनिकल फिनिश, बहुत ही बेहतरीन फिनिश जिसको कह सकते हैं, वो उन्होंने दिया। तो वहाँ से दिखा कि Noni Madueke is a kind of player who is confident, जिसको पता है कि I can finish and that is the best thing. मतलब यही हमें, हम शायद पिछले दो season में लैग कर रहे थे, कोई फिनिश नहीं कर पा रहा था, सब लोग एक दूसरे को पास देने में बिजी हो जाते थे उस एंड में और वहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा टाइम ले लेते थे और सामने वाली टीम को संभलने का मौका मिल जाता था, जो कल के मैच में नहीं हुआ। तो वो एक बहुत बेहतरीन टीम थी। और उसके बाद, उसके बाद icing on the cake, Joao Felix का इंट्रोडक्शन होता है, his second debut for Chelsea and what a debut man. आते ही गोल, और शानदार गोल, बहुत बेहतरीन गोल, बहुत काम कंपोज्ड वो फिनिश थी, बहुत ही मज़ेदार वो फिनिश थी एंड क्या मज़ा आता है यार उसमें, राइट। अब तो बहुत सारे लोग कल के मैच के बाद Chelsea को एकदम से टाइटल कंटेंडर ही मान चुके हैं। तो मैं देखिए, इतना एक मैच से मैं कभी किसी टीम को बुरा नहीं कहता हूँ और एक ही मैच से आप किसी टीम को बहुत शानदार भी नहीं कह सकते हैं, ये तो लाजमी सी बात है। तो मैं ये तो नहीं करूँगा कि we are title contender, but the thing is that Enzo Maresca has found something in the team.
उन्होंने कल जैसे ही टीम जिस तरह से उतारी, सब लोग उसका बोल रहे थे कि अरे ये क्या कर दिया, वो क्या कर दिया। मैंने उसी टाइम पे कहा था कि I am happy with the team except for the Mykhailo Mudryk's introduction, जो मुझे नहीं समझ आया था कि वो क्यों स्टार्ट कर रहे थे, और वो हमें दिखा भी, उनका बहुत on and off first half रहा और सेकंड हाफ में तो उनको सब्सटीट्यूट कर ही दिया पेड्रो नेटो ने। तो वो एक गलत डिसीजन था। उसके अलावा जो भी डिसीजन, जो भी उनकी टीम जो उन्होंने खिलाई थी, मैं तो बहुत सेटिस्फाइड था, वही टीम हो सकती है हमारी जनरली, और I loved it, I loved it. अब हाँ, थोड़ी प्रॉब्लम्स हैं कि मार्क गुई को क्या करेंगे, उनका कैसे इंट्रोडक्शन होगा इस टीम में, एनकुंकू क्या बार बार स्टार्ट नहीं करेंगे। I don't think, I think Mudryk को एक दो और चांस मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा, and after that Nkunku will come because उनकी फिटनेस भी आ जाएगी, राइट right. तो बहुत टीम सही लग रही है। कल स्क्वाड डेप्थ भी बहुत बढ़िया लग रहा था आपके, जॉ फेलिक्स आ रहे हैं, एनकुंकू आ रहे हैं बेंच से, पेड्रो नेटो आ रहे हैं, डूसबेरी हॉल आ रहे हैं। तो इस तरह के जब प्लेयर्स आपके बेंच से आते हैं तब आपको समझ आता है कि नहीं, टीम में कहीं ना कहीं क्वालिटी तो है। तो वो हमें देखने को कल के मैच में ज़रूर मिला। उसके बाद अगर आप बात करें कि आगे का क्या लग रहा है, आगे का ये लग रहा है कि ज़्यादा खुश नहीं होना, आगे की जो आ, आ, देखते रहना है मैचेस को, देखते हैं क्या होता है, ज़्यादा उम्मीदें अभी नहीं बांधनी है, एक एक मैच को करके देखना है। एंड ये जो आगे वाले कुछ मैचेस आने वाले हैं, ये अगर अच्छे से खेल लेती है Chelsea और अच्छे पॉइंट बना लेती है तो I think then we can say at least top four के लिए हम अच्छा अच्छा कंटेंट करेंगे, टॉप फोर हम आराम से आ जाएंगे, because if your season starts very well, top four से बाहर निकलने के लिए फिर तुम्हें बहुत ही घटिया खेलना पड़ता है, टॉटनम या आर्सेनल जैसे पहले खेला करती थी कुछ साल पहले। तो I think अच्छी स्टार्ट के बाद आप टॉप फोर आराम से कर सकते हो इस लीग में। तो I would hope कि स्टार्ट जो है वो अच्छी ही रहे, मज़ा आए, इसी तरह के गेम्स हमें देखने को मिले, इंटेंसिटी मिले, अटैक मिले। डिफेंस में अभी भी थोड़े से प्रॉब्लम्स लग रहे हैं, फोफाना और कोलबिल ने अच्छा किया कल, लेकिन अभी भी वो एक्सपीरियंस की कमी जो है वो दोनों में दिखती है कहीं ना कहीं। तो वो एक ऐसा जगह है जहाँ पे काम करना पड़ेगा। Robert Sanchez was okay, but एक गोल भी उनका जो सेकंड गोल जो पामर ने स्कोर किया था उसमें उनकी डिस्ट्रीब्यूशन का बहुत बड़ा रोल था। उन्होंने जो निकोलस जैक्सन को स्पॉट किया, वहाँ पे बॉल डाली, और निकोलस जैक्सन ने जिस तरह को Cole Palmer को बॉल दी, तो I was very happy with that. लेकिन more often than not he is not very good on the ball, and मेरे को बस कॉन्फिडेंस नहीं आता है यार सेंचेज से, पता नहीं क्यों। I don't know कि what coaches are seeing in हम in him, but I don't feel confident about him. So वो एक चीज़ है, I hope थोड़े टाइम के साथ वो भी सही हो जाए। एंड दैट्स it. आपको क्या लगता है what Chelsea has to do from here to like do great in this season? I'm not hoping for title. I'm not, please, please, I'm not hoping for title. I'm hoping for top four finish. And if we do that, it's, it's an improvement. It's an improvement, I would say. And uh, फिर समझ आएगा कि हाँ प्रोजेक्ट में कुछ जान है। So let's hope for the best. मिलते हैं अगले मैच में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।